नमस्कार बच्चों, आपका ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। मेरा नाम मिंकल वर्मा है और बच्चों आज अपन पढ़ेंगे इंग्लिश। सो आप भी अपनी इंग्लिश की बुक को निकालो और कौन सा चैप्टर पढ़ेंगे आज अपन? आज अपन पढ़ेंगे चैप्टर नंबर टेन। सो आज अपन लेसन नंबर टेन को पढ़ने जा रहे हैं। लेसन नंबर टेन क्या है? Use of yes and no. So आज अपन क्या करेंगे? यस और नो का प्रयोग करना सीखेंगे। क्या करेंगे बच्चों आज अपन इंग्लिश के अंदर? आज अपन इंग्लिश के अंदर जो चैप्टर नंबर टेन है, use of yes and no, yes और नो का प्रयोग करना सीखेंगे। नो का मतलब होता है नहीं, यस का मतलब होता है हाँ। आपको फिर से बता दूं मैं, यस का मतलब होता है हाँ और नो का मतलब होता है नहीं। सो आज अपन क्या करेंगे? इसका प्रयोग करेंगे। आप भी मेरे साथ मिलकर इनका प्रयोग कीजिए। यहाँ पर टू एग्जाम्पल्स दे रखे हैं अपन को यस और नो को समझने के लिए। यस का मतलब हाँ और नो का मतलब नहीं। जैसे कि यहाँ पर एक एप्पल पड़ा है और कुछ लाइंस दे रखी है नीचे। This is a mango. क्या ये मैंगो है? बताओ ये क्या मैंगो है? क्या मैंगो नहीं है, ये है एप्पल। तो यहाँ पर क्या है? नो it is not, नहीं ये मैंगो नहीं है, इसीलिए क्या आ गया यहाँ पर? नो। तो आपको मैंने जहां तक बताया है नो का मतलब क्या होगा? नो का मतलब होगा नहीं और यस का मतलब होगा हाँ। अब यहाँ पर नीचे क्या दे रखा है? नीचे दे रखा है is this an apple, क्या ये एप्पल है? यस it is, ये एप्पल है। वापस देख लो, is this a mango, ये एक आम है? नो it is not, नहीं ये आम नहीं है। आगे देखो, is this an apple, क्या ये एक एप्पल है? क्या ये एक एप्पल है? तो क्या ये एक सेब है? तो इसलिए क्या आ गया यहाँ पर लिखा हुआ आया है यस। तो आपने यस और नो का एक अच्छा खासा एग्जाम्पल देखा। अब सेकंड एग्जाम्पल आगे दे रखा है, उसे अपन और देखते हैं। Is this a boy, क्या ये एक बॉय है? यहाँ पर आप इस ड्राइंग को देख सकते हो, यहाँ पर जो इमेज देख रखी है उसे आप देखो और ये बताओ क्या ये एक बॉय है? नहीं, ये एक बॉय नहीं है, ये एक गर्ल है। तो यहाँ पर ये जो क्वेश्चन दे रखा है this is boy, तो इसका क्या होगा? नो this is not, ये बॉय नहीं है। तो यहाँ पर क्या आया है? यहाँ पर आया है नो। अब आगे देखिए, is this a girl, तो क्या ये एक लड़की है? बताओ आप, ये लड़की है ना, तो इसके लिए अपन किसका यूज करेंगे? यस का। सो यहाँ पर भी क्या कर रखा है? Yes this is a girl, ये एक लड़की है। तो आपने यहाँ पर यस एंड नो का यूज देखा। नो का मतलब होता है नहीं और यस का मतलब होता है हाँ। देखो, the is this mango? No it is not. Is this an apple? Yes it is. आगे देखिए, is this a boy? No this is not. Is this girl? Yes this is girl. अब आगे देखते हैं अपन। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। यहाँ पर बच्चों कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, उनका क्या करना है अपन को, उनके देने हैं अपन को आंसर्स। तो अपन इन क्वेश्चंस के आंसर देते हैं। क्वेश्चन क्या है? दिस इज गॉट। यहाँ पर आपको क्या नजर आ रही है बच्चों? ये क्या गॉट है? बकरी है यहाँ पर। अगर मैंने आपको, अगर हाँ बोलना है आपको तो यस बोलोगे, अगर ना बोलना है आपको, नहीं बोलना है तो आपको नो में इसका आंसर देना है। तो क्या है यहाँ पर, जैसे कि अपन ने यहाँ पर पढ़ा ही था कि no it is not, yes it is, तो आपको इस तरीके से देना है। तो यहाँ पर देखो, इज दिस अ गॉड, तो बताइए आप नो या यस में आपको आंसर देना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे? यस इट इज। ओके, अब सेकंड में देखो यहाँ पर क्या दे रखा है, एक मिनट बच्चों, yes it is. Okay, second question क्या दे रखा है आपको? इज दिस अ पैरोट? क्या यहाँ पर आपको पैरोट नजर आ रहा है? क्या है ये बच्चों? यहाँ पर तोता दे रखा है, यहाँ पर तोते की इमेज है। तो आपको क्या बोलना है यहाँ पर? हाँ में आपको जवाब देना है। तो हाँ के लिए अपन क्या यूज करते हैं? हाँ के लिए अपन यस यूज करते हैं। तो यहाँ पर भी क्या आएगा? यस इट इज। आगे देखिए यहाँ पर क्या ये प्लेट पड़ी है? Is, is it is plate? क्या ये प्लेट है? यहाँ पर आपको किसकी इमेज नजर आ रही है? यहाँ पर प्लेट है ना बच्चों, तो यहाँ पर अपन क्या फिल करेंगे? यहाँ पर अपन फिल करेंगे यस इट इज। आगे देखिए यहाँ पर एक कैट की इमेज दे रखी है और यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रखा है, इज इट अ कैट? क्या यहाँ पर एक बिल्ली है? और आपको आंसर में अगर यस करना है तो यहाँ पर अपन कैसे फिल करेंगे? यहाँ पर अपन लिखेंगे यस इट इज। तो बच्चों आज अपन ने यस एंड नो के बारे में पढ़ा और उसके कुछ जो अपन को क्वेश्चंस दे रखे थे उनके आंसर भी अपन ने दिए हैं। और आज अपन ने पढ़ा क्या? यस एंड नो। यस का मतलब होता है बच्चों हाँ और नो का मतलब होता है नहीं। आप इस चैप्टर को बार-बार पढ़िए और घर में यस एंड नो का यूज करिए। जैसे कि आपकी मम्मा आपको बुला रही है तो आप क्या बोलोगे? Yes mom, I am coming. So इस तरीके से आपको यस एंड नो का यूज करना है। अगर आपकी मम्मी आपसे पूछ रही कि आपको दूध पीना है तो आप क्या बोलोगे? नो मम्मा। अगर आपको पीना है तो आप बोलोगे यस मॉम। तो आप यस एंड नो का यूज कीजिए। तब तक के लिए गाइस थैंक यू।